Hello guys, good morning, how are you all, hoping all be good. This is Brijesh. स्वागत है आपका अपने चैनल BKUPSC ACADEMY पर। सो गाइस, आज क्लास में हम बात करने वाले हैं World Geography Through Maps में जो हमने 100 क्वेश्चन सेलेक्टेड किया था और जिसमें हमने लगभग चार पार्ट डिस्कस भी कर लिया है। सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन जो होते हैं जो आपके प्रीलिम में बनाए जा सकते हैं, मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि वही क्वेश्चन सेलेक्टेड लाऊँ जो मैक्सिमम चांसेस बन सकते हैं जहाँ से, प्लस उसके आसपास के जितने भी क्वेश्चंस आ सकते हैं उस एरिए से उनको भी हम लोग डिस्कस किया जा रहा है, डिटेल डिस्कशन चल रहा है, इसलिए थोड़ा लंबा वीडियो हो रहा है। तो वीडियो को पूरा देखा करिएगा, कोशिश करिएगा कि सारी चीज़ों का नोट्स आप बना सकें तो बना लीजिएगा, ताकि आपको जब एग्ज़ाम नज़दीक आता है तो आपका जो क्रिप्स नोट होता है वही आपका हेल्प करता है। ठीक है, ओके। तो आज की वीडियो हम लोग पार्ट फोर्थ हमने कवर कर लिया, पार्ट फिफ्थ और लास्ट पार्ट ये होगा क्योंकि हंड्रेड क्वेश्चंस में से हमने मैक्सिमम क्वेश्चंस को डिस्कस कर लिया है। ये हमारा लास्ट पार्ट होगा, इसमें हम बचे हुए क्वेश्चन जो है उनको डिस्कस किया जाएगा, देखा जाएगा ध्यान से कैसे क्वेश्चंस बनाए जाते हैं, कैसे क्वेश्चंस आते हैं। ठीक है, तो मैप बेस्ड क्वेश्चन आंसर का ये हमारा लास्ट सीरीज होगा। इसमें पूरी तरह से मैं कोशिश कर रहा हूँ कि पूरी वर्ल्ड ज्योग्राफी को ढंग से आपको समझा दूँ, ठीक है, ताकि कोई भी क्वेश्चन आपके ऐसा ना हो कि छूट जाए, राइट, ओके। तो आशा करता हूँ, उम्मीद करता हूँ आप लोग स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई भी स्पीड अप हो गई होगी क्योंकि वक्त काफ़ी कम बचा हुआ है। तो आप लग जाइए अभी से एकदम मन से, धन से, पक्का सिलेक्शन लेके रहिएगा। चलते हैं, समझते हैं पहले क्वेश्चन पे। पहला question, consider the following pairs. इसमें पीक्स है और कंट्री, यानी कौन सी पीक किस कंट्री में पड़ती है। पहला है Mount Elbrus, Mount Blanc, Mount Kilimanjaro. Mount Elbrus कह रहा कि इटली में है, गलत है। माउंट ब्लांक कह रहा रसिया में है, गलत है। माउंट किलिमंजारो कह रहा इथियोपिया में। तो अब ये क्वेश्चन पूछ रहा है आपका, which of the following given above the incorrectly, यानी कह रहा है कि इसमें से कौन इनकरेक्ट है। इसका मतलब सीधी सीधी बात है, अगर मान लीजिए मान आपको याद है कि माउंट एल्ब्रुस इटली में है, तो इसका मतलब अगर ये इटली में है सही में तो ये गलत हो जाएगा, मतलब सही हो जाएगा, तो यही आपका गलत हो जाएगा। ये नहीं मांग रहा, मांग रहा है क्वेश्चन कि कौन सा गलत है, राइट, ओके, ठीक है। तो आपको याद रखना है कि माउंट एल्ब्रुस जो है इटली में नहीं है, गलत है ये, ठीक है। कहाँ पर है ये? रसिया में पड़ेगा, ठीक है, ये रसिया में पड़ेगा, तो ये गलत है। इसका मतलब पहला सही हो गया, गलत ही पूछ रहा है वो तो सही हो गया। दूसरा माउंट ब्लांक, माउंट ब्लांक आपका रसिया में नहीं, ये भी गलत। माउंट ब्लांक कहाँ पे है? ये पड़ेगा आपका इटली और फ्रांस वाले एरिए में, ठीक है, इटली और फ्रांस में एरिया में पड़ेगा ये माउंट ब्लांक, ठीक है, तो ये भी गलत हो गया। तीसरा माउंट किलिमंजारो इथियोपिया में करा था, ये भी गलत है आपका, इथियोपिया में नहीं है, तंजानिया में है, ठीक है, कहाँ पे है? तंजानिया में है, तो ये भी गलत हो गया। इसका मतलब सीधी सीधी बात इनकरेक्ट पूछ ही रहा है वो, तो आपका पहला, दूसरा और तीसरा तीनों सही है, तीनों इनकरेक्ट हैं, तो आपका option A is incorrect, right, option A आपका सही हो गया, करेक्ट हो गया, ओके।
ठीक है, समझ में आ रहा है? तो ऐसे आपको क्वेश्चन देखना कि इनकरेक्ट केवल पूछ रहा है तो आपको यहाँ पे कभी कभी कन्फ्यूजन होती है करेक्ट और इनकरेक्ट में, तो आपको याद रखना है कि इनकरेक्ट पूछ रहा है तो आपको इनकरेक्ट ही सही लगाना है। ओके, ठीक है, समझ में आ गया। तो पहला question clear. Okay, come to the next question. Consider the following statements with the reference to continent of Africa. Africa continent के बारे में कुछ कोटेशन दिया हुआ उसके बारे में देख रहा है। ठीक है, पहला कोटेशन है द ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन यानी मकर रेखा passes through six countries of Africa. कह रहा है कि अफ्रीका कंटिनेंट से छह कंट्री से होके मकर रेखा गुजरती है पहले वाले में, राइट। ओके, अब ये थोड़ा सा फैक्चुअल आपका हो गया। The Tropic of Cancer passes through nine countries, Africa के नौ कंट्री से होकर के ट्रॉपिक ऑफ कैंसर गुजरती है दूसरा कोटेशन में। थर्ड कोटेशन है इक्वेटर यानी भूमध्य रेखा पासेज थ्रू सेवन कंट्रीज। समझ में आ गया। तो पहला कह रहा है कि कैप्रिकॉन छः राज्य कंट्री से गुजरती है, कैंसर नौ कंट्री से और इक्वेटर सात कंट्री से। अब आपको याद रखना है क्या क्या कितने कितनी कंट्री से गुजर रही है, मैं आपको बता रहा हूँ। ठीक है, तो आपको याद रखना है कैप्रिकॉन जो है पाँच कंट्री से गुजर रहा है, तो गलत हो गया पहला। ठीक है, पहला गलत हो गया। Okay, tropic of Cancer nine country से नहीं, नाइन कंट्री से नहीं, से सेवन कंट्री से गुजर रहा है। ओके, ठीक है। तीसरा equator passes through seven countries, ये सही है आपका। ठीक है, ओके। तो अब कह रहा है क्वेश्चन कौन सा इसमें से इनकरेक्ट है, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, यानी इनकरेक्ट कौन सा हो गया, ए आपका इनकरेक्ट हो गया, क्योंकि मैंने बताया छः कंट्री से नहीं पाँच कंट्री से गुजरता है। ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो है वह नाइन कंट्री से नहीं बल्कि सेवन कंट्री से गुजरता है। तो आपका पहला और दूसरा इनकरेक्ट हो गए, राइट। और इनकरेक्ट ही क्वेश्चन पूछ रहा है। तो पहला दूसरा देखिए किसमें किसमें है, इसमें है आपका बी में, तो बी को आप सही कर सकते हैं। ठीक है, क्योंकि तीसरा आपका सही है, तीसरा क्वेश्चन जो है आपका सही है, सेवन कंट्री से इक्वेटर गुजरती है। ओके, तो अब आपका हो गया ऑप्शन दूसरे का बी सही। ठीक है, तो अब हमने पहले क्वेश्चन में ए सही था आपका, दूसरे क्वेश्चन में बी सही है, दोनों को हमने समझ लिया। अब इसके एक्सप्लेनेशन पे चलते हैं। ठीक है, ओके, पहले क्वेश्चन का एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। मैंने बताया आपकी एल्ब्रुस माउंटेन कहाँ पे है, रसिया में है। माउंट ब्लांक कहाँ पे, इटली और फ्रांस में है। किलिमंजारो माउंटेन कहाँ पे है, तंजानिया में है। Mount Elbrus is the highest peak in Europe, very important point. पूरे यूरोप में सबसे ऊंचा माउंटेन जो है कौन सा, माउंट एल्ब्रुस है, 5842 मीटर इसकी ऊंचाई है। ठीक है, ये यूरोप का मैप है। ओके, समझ में आ गया। It is situated in the western part of Caucasus mountain. यहीं पे आपका काकेसस माउंटेन पड़ता है, जो बीच में था, ब्लैक सी और कैस्पियन सी के बीच में पड़ता है काकेसस माउंटेन, उसकी सबसे ऊंची चोटी है ये। ठीक है, उसी की ऊंची चोटी है और पूरे अफ्रीका की सबसे ऊंची चोटी भी है ये। ठीक है, रसिया का जो माउंटेन है ये। It is a dormant volcano with height of 5642 metre, यानी पाँच हज़ार छः सौ बयालीस मीटर पे हाइट पे ये डार्मेंट वाल्केनो है। डार्मेंट वाल्केनो किसे कहते हैं? जो एक, जैसे हमने देखा था कि वाल्केनोज तीन पार्ट में डिवाइड थी, एक्टिव वाल्केनो, डार्मेंट वाल्केनो और लास्ट में एक्टिव वाल्केनो और एक और होता है, ठीक है, एक्टिव और डॉर्मेंट। डॉर्मेंट का मतलब सुसुप्त, इसको कह सकते हैं कि एक तरह से अब ये नहीं वाल्केनो निकलती है, राइट, ज्वालामुखी यहाँ से बहुत कम निकलती हैं। तो एक्टिव वाल्केनो का एक एग्जाम्पल है ये, ठीक है, okay. And is the highest stratovolcano in Eurasia. Stratovolcano ये यूरोपिया, यूरेशिया की सबसे हाईएस्ट स्ट्रेटो वाल्केनो है ये यहाँ पे, ठीक है, कहाँ पे? माउंट एल्ब्रुस के पास में, ठीक है, समझ में आ गया। इसका मतलब ये आपका कहाँ पे है? रसिया में है। Okay, Mount Blanc is the highest mountain in the Alps, second highest in the Europe, very important. यानी एल्ब्रुस के बाद दूसरे नंबर की जो चोटी है माउंट ब्लांक है, कहाँ पे? आल्प्स माउंटेन की ये चोटी है, ओके, ठीक है, उसकी पीक है। क्लियर हो गया, ठीक है। After Mount, Mount Elbrus with the height 4808 metre, इसकी ऊंचाई कितनी है? 4808 मीटर इसकी ऊंचाई, किसकी? माउंट ब्लांक की, ठीक है। The mountain stands between the regions of Aosta valley, Italy में एक ओस्टा वैली पड़ती है उसके बीच, एंड सोवियो, सोवी, सेवी एंड हाउटे सोवी फ्रांस, यानी ये दोनों की दोनों वैली है फ्रांस और इटली के बीच में ये माउंटेन की चोटी पड़ती है। इतना याद रखना है आपको, है नाम ये नहीं याद रहेगा तभी कोई बात नहीं है, राइट। बस याद रखना है कि ये इटली और फ्रांस के बीच में वैली है, वहाँ पे ये पड़ता है, राइट। क्लियर हो गया, इसी के बीच में वैली है दोनों। नेक्स्ट है Mount Kilimanjaro. Mount Kilimanjaro is the highest mountain in Africa. Africa का सबसे ऊंची चोटी का नाम क्या है? Mount Kilimanjaro. क्लियर हो गया, ये अफ्रीका की माउंट किलिमंजारो पाँच हज़ार आठ सौ पंचानवे इसकी मीटर की ऊंचाई है, राइट। ये भी डॉर्मेंट वॉल्केनो का एक पार्ट है, जो तंजानिया में ये सिचुएटेड है, right. It is, it has three volcanic cone, very important point. Three volcanic cone क्या होता है? जहाँ से वॉल्केनो निकलती है तो उसके ऊपरी हिस्से में कोन बन जाता है, यहाँ से ज्वालामुखी बाहर निकलती है, तो इसको बोलते हैं वॉल्केनिक कोन्स, राइट। तो इसमें तीन वॉल्केनिक कोन्स है, किसमें? माउंट किलिमंजारो में, ये करंट अफेयर्स में भी हाल ही में रहा है ये। तो माउंट किलिमंजारो में तीन कोन्स है, एक काइबो है, मावेंजी है एंड शीरा है, ये तीन वॉल्केनिक कोन है इसमें। मैंने करंट अफेयर में इसको बताया है यहाँ से, ठीक है। It is the highest single free standing mountain, very important point. Single free standing mountain का मतलब होता है ये सीरीज नहीं है, ये अकेला माउंटेन है जो खड़ा है, ठीक है। इसके आसपास में कोई सीरीज और नहीं है, केवल एक ही माउंटेन है, एकमात्र माउंटेन है, इसीलिए इसको बोलते हैं फ्री स्टैंडिंग माउंटेन, राइट। पूरी दुनिया का एकमात्र ऐसा माउंटेन। तो आपका फैक्चुअल पॉइंट अभी याद हो गया किलिमंजारो के बारे में, ओके, ठीक है, समझ में आ गया, ओके। दूसरे क्वेश्चन चलते हैं।
दूसरा क्वेश्चन हमने देखा था अफ्रीका के कॉन्टिनेंट में कौन कौन सी लाइन गुजरी है उसको देख लेते हैं। देखिए ट्रॉपिक ऑफ कैंसर गुजरती है सेवन कंट्रीज से, याद रखना आपको कौन कौन सी कंट्री। वेस्ट टू ईस्ट चला जाए तो Western Sahara, Mauritania, Mali, Algeria, Niger, Libya and Egypt, कुल सेवन कंट्री हो गए कैंसर गुजर रही है, राइट। इक्वेटर गुजरती है सेवन कंट्रीज, ये भी साओ टोम प्रिंसिप से, ठीक है, गैबोन से, कांगो से, Republic Democratic Republic of Congo, Uganda, Kenya and Somalia, तो सेवन कंट्री से ये भी गुजर रही है, ठीक है। फाइव कंट्री से आपका कैप्रिकॉर्न गुजरता है, यानी मकर रेखा, वेस्ट टू ईस्ट चला जाए तो Namibia, Botswana, South Africa, Mozambique and Madagascar. तो मेडागास्कर जो आपका बड़ा सा आइलैंड है, ठीक है। इसको मैं आपको मैप में दिखाता हूँ तब और क्लियर होगा, ठीक है। ये देखिए पूरा अफ्रीका का मैप है। अब इसको हम सराउंड करें तो ऊपर नॉर्थ मेडिटेरेनियन में पड़ जाएगा, नॉर्थ वाले में मेडिटेरेनियन सी पड़ेगा, रेड सी इधर पड़ जाएगा, ठीक है। इधर आपका पूरा इंडियन ओशन पड़ जाएगा इस साइड में ईस्ट की तरफ। तो ये है आपका मेडागास्कर, ठीक है। अब आपको क्रम से देखना, पहले यहाँ से मैं दिखा दूँ आपको, ये लाइन जो ऊपर से गई हुई है, देखिए ये वाला, ठीक है, दिख रहा है ना, ये वाला गया है, तो ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है। किससे किससे गुजरा हमने देखा, वेस्टर्न सहारा से, ठीक है, अल्जीरिया से, माली से गुजरा है ना, देखिए वेस्टर्न सहारा, अल्जीरिया, माली, ठीक है, लीबिया, उसके बाद फिर नाइजर गया है, और फिर इधर आप चलेंगे चाड को भी ले, चाड से बहुत टच करता है तो चाड को इसलिए उसमें नहीं रखा गया है, लीबिया को रखा गया, फिर इजिप्ट से। तो इतने कंट्री से आपके सेवन कंट्री से गुजर के आपका ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ठीक है। इक्वेटर पे आते हैं जीरो डिग्री वाले पे, तो ये देखेंगे तो सबसे पहले पड़ेगा आपका यहाँ पे, ठीक है, ये साओ टोम प्रिंसिप है ये, ठीक है। इससे फिर उसके बाद गैबोन, कांगो से, Congo Republic, Democratic Republic, Uganda से, केनिया से, और लास्ट में फिर आपका सोमालिया से। तो इन आपके कुल सात कंट्री से आपका कौन सी लाइन जा रही है, इक्वेटर जा रही काटते हुए, राइट, क्लियर हो गया, ओके। नेक्स्ट है, लास्ट चलते हैं कैप्रिकॉर्न। कैप्रिकॉर्न नीचे से देखिए क्या हुआ, तो पहला आपको पड़ेगा नामीबिया ये, फिर उसके बाद बोत्सवाना पड़ेगा, फिर साउथ अफ्रीका का पोर्शन पड़ जाएगा, इधर से काटेगा, ठीक है। इसके बाद फिर आपका ये पड़ेगा यहाँ पे जो मोजाम्बिक, और फिर आपका मेडागास्कर हो गया, राइट। तो इन पांच कंट्री से काटते हुए आपका जा रहा है कैप्रिकॉर्न, ओके, समझ में आ गया। तो ये मैप आपको मैंने पढ़ा दिया है, वहाँ से भी उसको आके देखिएगा, क्वेश्चन भी देखते चलिएगा, ठीक है, ओके। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, थर्ड पे। What is the correct sequence of occurrence of the following island countries. Island country को अकरेंस मतलब, अ, सीक्वेंस में करना है अफ्रीका के, जो नॉर्थ टू साउथ अरेंज करना है इसको, यानी ऊपर से नीचे आइलैंड्स हैं उनको आपको अरेंज करना है। कहाँ के हैं, अफ्रीका कंटिनेंट के हैं। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि अरेंज करने के लिए अब आइलैंड्स वगैरह क्वेश्चंस दे रहा है। तो अब देखिए कौन कौन सा आइलैंड, केप वर्डे, ठीक है, साओ टोम एंड प्रिंसिप अभी हमने देखा, कैमरोस अभी हमने देखा, मॉरिशस ये भी हमने देखा है, ठीक है। अब ये नॉर्थ टू साउथ अरेंज करने के लिए दे रहा है।
तो क्रम से करते हैं, देखते हैं। तो सबसे पहले आपका आएगा, आप देखिए अफ्रीका कंटिनेंट को आप डिवाइड कैसे बनाएंगे, तो इधर वाले पोर्शन पे ऐसे, तो इधर वाले पोर्शन पे दो मिल जाएंगे आपके आइलैंड्स वगैरह, ठीक है। तो सबसे पहले आपका पड़ेगा नॉर्थ में वेस्ट वाले भाग पे अफ्रीका के केप वर्डे, उसके बाद साओ टोम, यहाँ हमने अभी देखा है इस वाले पोर्शन पे, तो केप वर्डे, साओ टोम, दो आपके आइलैंड इस वाले पोर्शन पड़ेंगे वेस्ट वाले पोर्शन पे। ईस्ट वाले पे जाएंगे तो कोमोरोस मिल जाएगा, मेडागास्कर यहाँ पे है तो कोमोरोस यहाँ मिल जाएगा, और फिर मेडागास्कर की इस साइड चलेंगे ईस्ट की तरफ तो मिल जाएगा आपका मॉरिशस, ठीक है। तो आपका ऑप्शन कौन सा हो गया, करेक्ट हो गया ऑप्शन पहले में केप वर्डे, साओ टोम, कैमरोस, फिर उसके बाद मॉरिशस। तो एक दो तीन चार यही आपका करेक्ट सीक्वेंस हो गया नॉर्थ टू साउथ आप देखेंगे तो, ठीक है। ऐसे क्योंकि नॉर्थ टू साउथ ऐसे अरेंज किया जाता है तो आप देखेंगे तो नॉर्थ टू साउथ में यही आपका अरेंजमेंट हो जाएगा। तो option B is correct answer है। अब चलते हैं इससे एक्सप्लेनेशन पे दिखा दूंगा आपको मैं, ठीक है। ये देखिए अफ्रीका का कंटिनेंट है, सारे कंट्री यहाँ पर दिए गए हैं, आपको कंट्री के नाम याद रख लेना है, याद रखना है, ठीक है। अब हम देखते हैं तो सबसे पहले आपका केप वर्डे है, यहाँ पे एक आइलैंड है, ठीक है। यहीं उसके ऊपर जाएंगे तो यहाँ पे आइलैंड मिलते हैं, कौन कौन से आइलैंड, इस पर कैनारी करंट भी चलती है, तो कैनारी आइलैंड मिल जाएंगे यहाँ पे, राइट। तो कैनारी करंट के नाम से, यानी कैनारी आइलैंड के नाम से कैनारी करंट यहाँ पे चलती है, ठीक है, ओके। यहाँ पे कैनारी आइलैंड, इसके बाद केप वर्डे आइलैंड, नीचे चले आएंगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा Sao Tome and Principe island, right. ये तीनों आपके कहाँ पर पड़ गए, ये वेस्ट कोस्ट पे पड़ गए हैं आपके अफ्रीका के, राइट। कहाँ पर, अटलांटिक ओशियन में। इधर की तरफ चलेंगे तो इधर मिलेगा आपका इंडियन ओशियन पड़ जाएगा। तो आप देखेंगे सबसे पहले तो मिलेगा कोमोरोस। अच्छा सेशल्स भी देख लेते हैं, तो अगर हम सेशल को देखेंगे क्वेश्चन में हालांकि नहीं है, लेकिन देख लीजिए सेशल्स पड़ेगा, इसके बाद कोमोरोस पड़ेगा, फिर लास्ट में नीचे पड़ जाएगा मेडागास्कर। तो अगर क्वेश्चन आपसे पूछते हैं मेडागास्कर किस साइड में है मॉरिशस, तो आप बताएंगे मेडागास्कर के ईस्ट पोर्शन पे है मॉरिशस, राइट। और मेडागास्कर के कोमोरोस किस पोस्ट पे है, कोस्ट पे है, तो कहेंगे मेडागास्कर के नॉर्थ वेस्ट की तरफ पड़ता है कोमोरोस, राइट, ऑलमोस्ट नॉर्थ की तरफ पड़ेगा। क्लियर हो गया। और एकदम नॉर्थ में पड़ेगा आपका सेशल्स मेडागास्कर से। तो आपको याद रखना ये सारे तीनों आइलैंड आपके इंडियन ओशियन में पड़ रहे हैं और अफ्रीका के ईस्ट कोस्ट पर यानी ईस्ट वाले एरिया में पड़ेंगे इंडियन ओशियन में, राइट। समझ में आ गया, ओके। तो आपने तीन आइलैंड यहाँ देख लिया, तीन आइलैंड इंडियन ओशियन में और तीन आइलैंड आपने देख लिया अटलांटिक ओशियन में अफ्रीका के दोनों कोस्ट पर। समझ में आ गया। यहाँ से क्वेश्चन बनाए जाते हैं आपको। अब थोड़ा सा आपको देखना है कि कुल चौवन कंट्री हैं अफ्रीका में, राइट, जिसमें से कुछ ऐसे आइलैंड कंट्री हैं जो फ्री हैं, सॉवरेन हैं।
अब देखिए आउट ऑफ चौवन, six are the island nations named from north to south. इसमें से मैंने आपको बताया इनमें से छः ऐसे आइलैंड नेशन हैं, आइलैंड कंट्रीज हैं चौवन में से, जैसे Cape Verde, Sao Tome, Principe and Principe, Seychelles, Comoros, Madagascar and Mauritius, right. ये आपके क्या हो गए, कंट्री हो गए जो आइलैंड कंट्री कहे जाते हैं। समझ में आ गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर। अब इसमें मैच करना है डेजर्ट से कंट्री, कौन सा डेजर्ट किस कंट्री में पड़ रहा है। सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है आपका। कालाहारी डेजर्ट हमने पढ़ा अफ्रीका जब पढ़ा था तो, ठीक है, कालाहारी डेजर्ट कहाँ पे है आपको बताना है। Nubian desert and western desert, यानी कुल मिलाकर के आपका अफ्रीका कंटिनेंट के डेजर्ट पूछ रहा है ये, ये तीनों डेजर्ट आपके अफ्रीका में ही हैं, लेकिन स्पेशली कंट्री पूछ रहा है किस कंट्री में पढ़ रहे हैं, राइट, ओके, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन आपका हो गया ऑप्शन कालाहारी डेजर्ट बोत्सवाना में पड़ता है, सही, हमने देखा था निचले पोर्शन पे साउथ अफ्रीका, बोत्सवाना और नामीबिया में पड़ रहा था कालाहारी डेजर्ट, ठीक है, उस पोर्शन पे तो सही है पहला ऑप्शन। नूबियन डेजर्ट सूडान में है, ये भी सही है, ठीक है। वेस्टर्न डेजर्ट पड़ेगा नहीं, ये पूछ रहा है आपका पूरा का पूरा किसका, सहारा डेजर्ट का वेस्टर्न पार्ट, तो वेस्टर्न पार्ट इथियोपिया में नहीं पड़ता, इथियोपिया तक नहीं आता ये, ये पड़ेगा आपका कहाँ तक, इजिप्ट तक में पहुँच जाता है, इजिप्ट में ये पहुँचता है। तो आपको ये बता देना ऑप्शन तीसरा आपका गलत हो गया। तो अब ऑप्शन मिला लीजिए, पहला दूसरा किसमें मिला, पहला दूसरा मिल गया आपका बी ऑप्शन में, तो बी आपका ऑप्शन सही हो गया, राइट, समझ में आ गया। अब आपको मैप में दिखाता हूँ, ठीक, देखिए ऑप्शन देखते हैं इसका। तीसरा आपका ऑप्शन गलत हो गया, इजिप्ट में पड़ता है ये, ठीक है, सहारन डेजर्ट का पार्ट है ये, ये सब के सब सहारन डेजर्ट में है। Nile river up to the border of Libya तक ये फैला हुआ है एंड साउथ मेडिटेरेनियन सी तक फैला हुआ है, कौन सा, वेस्टर्न डेजर्ट ऑफ इजिप्ट वाला पोर्शन, ठीक है, ओके, समझ में आ गया, ठीक है। Kalahari desert is a large semi arid sandy savanna, very important, semi arid sandy savanna का ये डेजर्ट है, ये साउथ अफ्रीका में पड़ता है और सदर्न अफ्रीका में पूरा पोर्शन में आएगा, यानी कि कालाहारी डेजर्ट आपका बोत्सवाना, नामीबिया और साउथ अफ्रीका तीनों कंट्री में इसका पार्ट फैला हुआ है। क्लियर हो गया, okay. Nubian desert lies in the eastern region of the Sahara desert, Sahara desert के ईस्टर्न पार्ट पर ये पड़ता है नूबियन डेजर्ट, ठीक है, in the north eastern Sudan and northern Eritrea between the Nile and Red Sea, Nile and Red Sea के बीच में पड़ता है नूबियन डेजर्ट, यानी सीधी सीधी बात है सूडान और इरिट्रिया में इसका भाग आता है, ओके, ठीक है। Next western desert in Egypt, ये हमने देख लिया इजिप्ट में पड़ता है ये, सहारा का वेस्टर्न भाग की बात कर रहा है।
ठीक है। And lies west to west of the river Nile, Nile के वेस्ट यानी कि नील नीचे से ऊपर जाके गिरती है, तो ये नील के वेस्ट की बात कर रहा है, यानी इधर की बात कर रहा है। क्लियर हो गया? Okay. Up to the border of the Libya, Libya के बॉर्डर पड़ेगा, and south of the Mediterranean Sea, ठीक है, and till the border of Sudan तक ये पड़ता है वो। समझ में आ गया? ओके, तो ये क्लियर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। Question number five, which of the following listed countries are land locked? Very important question. Land locked country पूछ रहा है, कौन सा कंट्री लैंड लॉक्ड है। ये सब कंट्री कहाँ से हैं? पोलैंड है, स्लोवाकिया है, स्विट्जरलैंड है, रोमानिया एंड बेलारूस। ये सारे पांचों कंट्री आपके कहाँ के हैं? यूरोप के हैं। ये सब कंट्री आपके यूरोप के हैं। और इसमें पूछ रहा है सब कौन कौन से लैंड लॉक्ड कंट्री हैं, तो आपको क्वेश्चंस देखना है ऑप्शंस में, ठीक है। पहला ऑप्शन रखा है पोलैंड। पोलैंड का बॉर्डर लगा हुआ है, ऊपर आपका बाल्टिक सी पड़ता है, तो बाल्टिक सी से इसका बॉर्डर लगा हुआ है, ठीक है। तो ये गलत हो गया आपका, ठीक है, पहला गलत हो गया। अगर आपने पहला समझ लिया तो आपका कौन सा गलत हो गया? आपका बी और डी ऑप्शन गलत हो गया, ठीक है। ओके, स्लोवाकिया ये बॉर्डर से लगा हुआ लैंड लॉक्ड है, ठीक है, ये सही है। स्विट्जरलैंड भी आपका लैंड लॉक्ड है। रोमानिया आपका लैंड लॉक्ड नहीं है, क्योंकि रोमानिया का बॉर्डर आपका ब्लैक सी से लगता है नीचे की तरफ, ठीक है, तो रोमानिया आपका ब्लैक लैंड लॉक्ड नहीं है। तो यानी अब आपको चार भी काट देना है। चार किस में है? चार आपका, हाँ, एक इसमें भी नहीं, इसमें भी नहीं है। अच्छा, एक चीज़ इसमें गलती हो गई, देखिए सी और ए दोनों ऑप्शन में जो नम, ये संख्याएं हैं सब एक ही हैं, तो अगर आपको दोनों सही लगा देंगे, दोनों में से कोई सही है तो आपका सही हो जाएगा, ठीक है। तो पाँचवें क्वेश्चन में सी लगाइए तब भी सही है, बी लगाइए तब भी सही है। ओके, ठीक है। तो अब आपको आपने देख लिया कि पोलैंड का बॉर्डर लगा हुआ है किससे? बाल्टिक सी से। रोमानिया का बॉर्डर लगा है किससे? ब्लैक सी से। दोनों का बॉर्डर लैंड लॉक्ड नहीं कहलाएगा। तो अब बाकी तीनों जो बच रहे हैं सबके लैंड लॉक्ड कंट्री हैं यूरोप के। ओके, ठीक है। तो ऑप्शन आपका कौन सही हो गया? ऑप्शन आपका ए लगाइए या सी लगाइए, दोनों सही हो गए। ओके, ठीक है। अब इसका एक्सप्लेनेशन आपको मैं दिखा देता हूँ। देखिए लैंड लॉक्ड कंट्री कुल जितने भी हैं यूरोप में वो हैं सिक्सटीन, सिक्सटीन लैंड लॉक्ड कंट्री हैं। सबसे बड़ा कंटिनेंट है ये जिसमें लैंड लॉक्ड हैं कह सकते हैं, ठीक है। तो सिक्सटीन लैंड लॉक्ड कंट्री हैं इसके, यूरोप भी है हालांकि। अब देखिए कौन कौन से, अंडोरा है, आर्मेनिया है, ऑस्ट्रिया है, बेलारूस है, कोसोवो है, चे, चे, चेचिया है, हंगरी है, ठीक है, लिसेंटीन है, फिर उसके बाद लग्जमबर्ग है, नॉर्थ मैकेडोनिया है, माल्डोवा है, सैन मरीनो है, सर्बिया है, स्लोवाकिया है, स्विट्जरलैंड है एंड वेटिकन सिटी है। तो ये सिक्सटीन कंट्री हैं जो लैंड लॉक्ड हैं यूरोप के। ओके, समझ में आ गया? ठीक है, मैं आपको मैप दिखाता हूँ। देखिए ये पूरा यूरोप का मैप है, ध्यान से देखिएगा, एक साथ हम उसको कंट्री को भी देख लेते हैं, सारे कंट्रीज़ को। थोड़ा सा हम उसका डिटेल देखते हैं। इधर की तरफ हम चलेंगे तो मिलेगा आपको नार-, नॉर्वेजियन सी, इसके इधर चलेंगे तो स्कैंडिनेवियन सब एरिया कंट्रीज मिल जाएंगे, इसमें नॉर्वे मिलेगा, सूडान मिलेगा और फिनलैंड मिल जाएंगे। ये तीनों कंट्री को हम स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ कहते हैं। इसके ईस्ट की तरफ चलेंगे तो आपको मिलेगा बैरेंट्स सी, ठीक है। बैरेंट्स सी से और आगे, आगे चलेंगे तो इधर आपको मिल जाएगा, अब ऑस्ट्रेलिया वाला पोर्शन मिलता है यहाँ पे, तो यूराल माउंटेन मिलेगा जो यूरोप को एशिया से अलग करता है, ये यूराल माउंटेन, ठीक है, ओके। यूराल माउंटेन से चले आएंगे हम कैस्पियन सी के पास में, कैस्पियन सी से काकेसस माउंटेन होते चले आएंगे हम कहाँ पे, ब्लैक सी में, ठीक है। ब्लैक सी के फिर उसके बाद तुर्की वाले दोनों को पार्ट को काटते हुए एक यहाँ पे एक जल संधि है जिसको आप बोलते हैं बास्पोरस जल संधि। बास्पोरस जल संधि से होते हुए हम चले आएंगे कहाँ पे, सीधे मेडिटेरेनियन सी में, ठीक है। ये बड़ा सा पूरा पोर्शन पड़ गया मेडिटेरेनियन सी का, यहाँ से यहाँ तक पूरा क्लियर हो गया। अब हम इधर आएंगे तो यहाँ पे जिब्राल्टर स्ट्रेट मिलेगी, जिब्राल्टर स्ट्रेट से होते हुए हम चले आएंगे इधर की तरफ, कहाँ पे, अटलांटिक ओशन में। अटलांटिक ओशन से हम ऊपर चलेंगे तो मिलेगा आपको इंग्लिश चैनल मिल जाएगा यहाँ से, ठीक है। ये वाला पोर्शन इंग्लिश चैनल हो गया। इससे एंट्री करते चले आएंगे कहाँ पे, नॉर्थ सी में। नॉर्थ सी से एंट्री करते हुए चले आएंगे कहाँ पे, बाल्टिक सी में। क्लियर हो गया। तो इसके अराउंड आपने घूम लिया पूरा। ये वाला जो पोर्शन दिख रहा है फ्रांस, ये स्पेन है, ऊपर फ्रांस है, दोनों के बीच में यहाँ पड़ता है बिस्की की खाड़ी, ठीक है। अब फ्रांस के ठीक ऊपर पड़ेगा आपका इंग्लिश चैनल, फ्रांस और यूके दोनों के बीच में पड़ता है, राइट, ओके। अब यूके जो ये पोर्शन दिख रहा है ये है आपका यूके का, यूके इसको कहते हैं यूनाइटेड किंगडम कहते हैं, इसमें स्कॉटलैंड, आयरलैंड है, स्कॉटलैंड और ब्रिटेन है, ठीक है, तीनों कंट्री इसमें मिलते हैं, ओके। अब बात क्या कर रहा है क्वेश्चंस, क्वेश्चन बात कर रहा है पोलैंड की। पोलैंड जो बॉर्डर बना रहा है किससे, इससे टच है किससे, बाल्टिक सी से। दूसरा था हमारा रोमानिया, रोमानिया देखिए इसका बॉर्डर यहाँ से लगा है कहाँ से, ब्लैक सी से। तो ये दोनों कंट्री आपके क्या हो गए, लैंड लॉक्ड कंट्री नहीं है, इनका बॉर्डर लगा हुआ किसी न किसी सी से, राइट। अब क्वेश्चंस कौन कौन सा बेलारूस था, तो आप देखिए बेलारूस का बॉर्डर सबसे बाउंडेड है, सराउंडेड है, तो बेलारूस हो गया। अगर हम कंट्री को देखें यहाँ से जो बाल्टिक सी में है तो फिनलैंड है, Estonia, Latvia, Lithuania, Belarus, Poland, फिर इधर डेनमार्क, तो इतने कंट्री, फिर स्वीडन और फिनलैंड, ये सब कंट्री क्या है, सराउंड मतलब राउंड बना रहे हैं किसको, बाल्टिक सी में। यहाँ जो रहा है बोथनिया की खाड़ी है यहाँ पे, और इधर चले आएंगे तो यहाँ पे छोटी सी खाड़ी और मिल जाती है, राइट, जिसको बोलते हैं रीगा की खाड़ी, ठीक है, ये बाल्टिक के खाड़ियाँ हैं, ओके। तो हालांकि अब क्वेश्चन समझ में आ गया कौन कौन कंट्री आपके लैंडलॉक्ड थे। स्लोवानिया था, तो स्लोवानिया आपका देखिए यहाँ पे है, ये भी लैंडलॉक्ड है, राइट, क्रोएशिया के बॉर्डर से टच नहीं करने देता है इसको। स्लोवानिया हो गया, रोमानिया हो गया कंट्री आपका, पोलैंड हो गया और बेलारूस हो गया। एक और ऑप्शन में आपका था कौन सा था, स्विट्जरलैंड, ठीक है, स्विट्जरलैंड देखिए यहाँ पर पड़ जाएगा, ये भी आपका लैंड लॉक्ड हो गया, ठीक है, समझ में आ गया, ओके। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब Question number 16, consider the following pairs waterfall and country, यानी कौन सा वाटरफॉल किस कंट्री में पड़ता है। अब आपको याद रखना सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, थोड़ा सा डिफिकल्ट भी है। टुगेला फॉल्स कहाँ है? साउथ अफ्रीका में दिखा रहा है, ठीक है। मुटारजी फॉल जिम्बाब्वे में, विक्टोरिया फॉल जिम्बाब्वे में। जब हम लोगों ने अफ्रीका कंटिनेंट पढ़ रहा था तो हमने देखा था वाटरफॉल जिम्बाब्वे वाला जो था, विक्टोरिया वाटरफॉल हमने वहाँ पे देखा था, वो वहाँ पे पढ़ रहा था, ठीक है। तो पहला ऑप्शन टुगेला फॉल आपका साउथ अफ्रीका में पड़ता है, ये भी सही है। मुटाराजी फॉल जो है ये भी जिम्बाब्वे में पड़ता है, ये भी सही है। विक्टोरिया फॉल है, ये भी सही है, ठीक है। समझ में आ गया? तो तीनों ऑप्शन आपके सही हैं, तो ऑप्शन आपका ए इज करेक्ट आंसर, ठीक है। अब ये फॉल किसी नदी पर होंगे तो नदी को हम लोग देखते हैं थोड़ा एक्सप्लेनेशन में, ठीक है। तो अब आपका टुगेला फॉल्स कहाँ पे? ड्रुकेंसबर्ग में है, अफ्रीका के, अफ्रीका, साउथ अफ्रीका के ड्रुकेंसबर्ग एरिया में पड़ता है ये। It is दुनिया का सबसे सेकंड टॉलेस्ट वाटरफॉल है। पहला वाटरफॉल पड़ता है आपका वेनेजुएला में। जब हम लोग पढ़ रहे थे साउथ अमेरिका का, तो साउथ अमेरिका कंटिनेंट में वेनेजुएला कंट्री है, उसमें एंजल जो फॉल है वो सबसे ऊंचा फॉल है। उसके बाद ये सेकंड हाईएस्ट फॉल है आपका टुगेला फॉल, आपको याद रखना है, ठीक है। इतना आपको समझना है, इसमें सभी सेंटेंस सही थे, ठीक है। Okay, it is situated on the river Tugela, Tugela river पे ये सिचुएटेड भी है, आपका ऑप्शन सही हो गया। ओके, दूसरा मुटाराजी फॉल जो है it is highest waterfall of Zimbabwe, Zimbabwe का ये सबसे ऊंचा वाटरफॉल है एंड सेकेंड हाईएस्ट है अफ्रीका में। इसका मतलब टुगेला के बाद पहले नंबर पे आपका वर्ल्ड में देखेंगे तो टुगेला था, आ, ये एंजल था, इसके बाद टुगेला अफ्रीका का सेकंड हाईएस्ट, वर्ल्ड का हाईएस्ट सेकंड हाईएस्ट था, और फर्स्ट हाईएस्ट आपका अफ्रीका का हो गया, सेकंड हाईएस्ट हो गया आपका मुटाराजी फॉल हो गया, ठीक है। Okay, Mutarazi fall is situated on the Mutarazi river, very important, यानी आपको नाम याद रखना आसान हो गया कि जो फॉल है वही नदी का नाम भी है। ओके, बस कंट्री आपको लोकेशन देखना किस कंट्री में पड़ रहा, मैच करने के लिए आ गया तो, ठीक है। Next, Victoria fall is a waterfall of Zimbabwe Zambezi river, very important. Zambezi river की एक एकाएक फॉल है जो आपका कहीं इधर से आके इधर नदी गिर रही थी ईस्टर्न पार्ट पर अफ्रीका के, ठीक है। अब जाम्बिया और जिम्बाब्वे दोनों के बीच में ये नदी बहती है, दोनों से लोकेशन बॉर्डर बनाते हुए बहती है। It's considered to be one of the world's largest waterfall, ये दुनिया का सबसे लार्जेस्ट बड़ा वाटरफॉल माना जाता है। क्यों? क्योंकि इसकी जो विड्थ है, वाइड्थ है वो 1708 मीटर है, राइट, इसकी विड्थ चौड़ाई, समझ में आ गया। इसलिए सबसे लार्जेस्ट वाटरफॉल कहा जाता है। कौन सा? विक्टोरिया वाटरफॉल। किस नदी पर है? जाम्बेजी रिवर पे है, जो जाम्बिया और जिम्बाब्वे के बॉर्डर बना रहा है, राइट, समझ में आ गया, ठीक है। तीनों क्वेश्चंस हल हो गए।
तो अब आपका तीनों ऑप्शन सही है, तो छठवें का आपका ए हो गया। सातवें, पाँचवें क्वेश्चन आपने ए या सी दोनों में सही कर सकते थे, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number seven, consider the following pairs. इसमें भी क्या करना है, रिवर को मैच करना है कंट्री से कि कौन सी रिवर किस कंट्री में बह रही है, right. Very important questions. Orange river South Africa, ठीक है। Senegal river Zimbabwe, Volta river Ghana, ठीक है। समझ में आ रहा है, यानी कहाँ से क्वेश्चंस बनाया हुआ है, ये सारी क्वेश्चंस बनाए हैं अफ्रीका वाले कंटिनेंट से क्वेश्चंस बना हुआ है, ये भी सारी रिवर की बात कर रहा है, किस किस कंट्री में ये बहती है आपको देखना है। ऑरेंज रिवर हमने साउथ वाले एरिया में देखा था, तो सही है आप, ठीक है। तो पहला ऑप्शन आपका सही हो गया, ऑरेंज हमने देखा था साउथ अफ्रीका में बहती है, ठीक है। इधर से जाके इधर गिरती है ऑरेंज रिवर, क्लियर हो गया इस वाले पोर्शन पे। सेनेगल नदी जो है जिम्बाब्वे की नदी नहीं है, जिम्बाब्वे की नदी ये बिल्कुल नहीं है, सेनेगल नदी सेनेगल कंट्री की है, तो आपका दूसरा ऑप्शन गलत हो गया। ओल्टा रिवर घाना में आती है, सही है, ये भी ऊपर से नीचे आके यहाँ पे गिरती घाना वाले हैं, ठीक है, तो ये भी आपका सही। तो यानी वन एंड थ्री ऑप्शन सही हो गया, option B is correct answer. तो आपका बी जो है यानी कि सेनेगल जो है ये गलत है, आपका ए एक और तीन सही हो गया, राइट, क्लियर हो गया, ठीक है। अब तीनों कंट्री का मैं दिखाता हूँ, तीनों रिवर्स का नाम। देखिए सेनेगल रिवर देखिए यहाँ पे है, ये इधर से निकलती है यहाँ से और जाके गिरती कहाँ पे है, अटलांटिक ओशियन में, ठीक है। ओल्टा रिवर देखिए यहाँ से यहाँ से निकल रही, ऐसे आके नीचे की तरफ गिरती है, यहीं यहाँ पे गिनिया की गल्फ मिलेगी तो यहाँ पे आके गिर जाती है, ठीक है। ऑरेंज रिवर हमने देखा था, ऑरेंज देखिए यहाँ पे निकल, ये लिम्पोपो है आपकी, ये जाम्बेजी रिवर देखिए जहाँ पे विक्टोरिया फॉल यहाँ पे बसा हुआ था, राइट। ऑरेंज रिवर अफ्रीका इस कोस्ट से निकलती है और जाके गिरती है कहाँ, सॉरी इधर की रिवर है ये, इधर से इधर गिरेगी, अटलांटिक ओशियन में गिरती है, ठीक है। ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो कुछ मेजर रिवर्स आप देख लीजिए, सारी अफ्रीका की मेजर रिवर हैं। अब हमने देखा था विक्टोरिया लेक से एक नदी निकलती है यहाँ पे, वाइट नील, आगे जाके फिर ब्लू नील से मिल जाती है कहाँ पे, यहाँ पे जहाँ पर एक एरिया था, ठीक है, उसका नाम बताइए कमेंट बॉक्स में, मैंने आपको बताया दो तीन बार का। इसके आगे खार्तून वाला एरिया था, वहाँ से आगे निकलते हुए जाते कहाँ पे, मेडिटेरेनियन सी में गिर जाती है, ठीक है। ये ब्लू नील, वाइट नील और नील है, राइट। इसके बाद नीचे आएंगे तो आपको जाम्बेजी रिवर मिलेगी, ये ऐसे आके जाम्बेजी गिरेगी कहाँ पे, मोजाम्बिक चैनल में गिरती है। लिम्पोपो रिवर ये भी आके मोजाम्बिक चैनल में इंडियन ओशन पार्क में गिरेगी। एक है ऑरेंज रिवर जो वेस्टर्न की तरफ बहते हुए जाती है और जाके गिरती है अटलांटिक ओशियन में, ठीक है। कांगो रिपब्लिक आपकी एक ऊपर निकलेगी, ऐसे जाते हैं और ये आके फिर कहाँ गिरेगी, अटलांटिक ओशियन में। यही दो बार काटती है इक्वेटर को, ठीक है, समझ में आ गया। एक बेन्यू रिवर है, ये भी आपकी गल्फ ऑफ गिनिया में गिरेगी। एक नदी है नाइजर, यहाँ से निकलती है और ऐसे बहते हुए फिर ये इसी के साथ में आके यहाँ पे गिर जाती है गल्फ ऑफ गिनिया में। उल्टा हमने देख लिया, यहीं पे गिर रही है, और हमने एक सेनेगल देखा आपको इधर आके गिर रही है। तो मेजर रिवर्स आपने अफ्रीका की सारी रिवर्स को देख लिया, ठीक, कौन कहाँ से गिर रही कहाँ से निकल रही है आपको याद रखना है, ठीक है, ओके।
आगे थोड़ा सा डिटेल देख लेते हैं। ऑरेंज रिवर है, सदर्न अफ्रीकन रिवर है ये। It rises in the Drakensberg mountain से निकलती है ये। कहाँ से निकलती है? ड्रेकेनबर्ग माउंटेन से। And flows westward through the South Africa. South Africa से वेस्टवर्ड बहते हुए अटलांटिक सी ओशियन में आके गिर जा रही है, ठीक है। It is the longest river within the border of South Africa, यानी साउथ अफ्रीका की सबसे बड़ी नदी यही है। कौन सी नदी? Orange river. It flows through the three countries, तीन कंट्रियों से बहती है। कौन कौन से? लेसोथो से, साउथ अफ्रीका से और नामीबिया से। लास्ट में नामीबिया होते हुए आके अटलांटिक ओशियन में गिर जाइए, राइट, ओके। वेस्टर्न पार्ट पे गिरती है, याद रखना है आपको। Volta river is one of the main river system in the western Africa. Western African वाले भाग में वोल्टा रिवर सबसे इम्पोर्टेंट रोल निभाती है। It enters south into Ghana from Burkina Faso. Burkina Faso से घाना में एंटर करती है और फिर घाना में होते हुए नीचे कहाँ पे गिर जाती है? अटलांटिक ओशियन में गिर जा रही है, राइट, ओके। अब it flows from three countries, ये भी तीन कंट्रीज से बहती है, आइवरी कोस्ट से, घाना से और बुर्किना फासो से। बुर्किना फासो से निकलेगी, आइवरी कोस्ट से होते हुए फिर घाना होते हुए अटलांटिक ओशन में गिर जा रही है, ठीक है। Senegal river African, western Africa की रिवर है ये, और ये सेनेगल कंट्री में, मॉरिटानिया में और माली तीनों कंट्री में ये बहती है, ठीक है। लास्ट में बाकी कहाँ गिरती है? अटलांटिक ओशियन में आके गिर जा रही है, ठीक है। समझ में आ गया, ठीक है, ओके। तो सातवें का आंसर आपका होगा बी सही। क्लियर हो गया, समझ में आ गया। नेक्स्ट चलते हैं question number eight. What is the correct sequence of occurrence of the following from east to west. East to west की बात करें, यानी इधर से इधर की बात कर रहा है। किस चीज़ की बात कर रहा है भाई? कोस्ट की बात कर रहा है, ठीक। कौन से coast east to west arrange करना है आपको, ठीक है, ओके। पहला है grain coast, gold coast, Ivory Coast, slave coast. यानी ये भी का किसकी बात कर रहा है? अफ्रीका कंटिनेंट की बात कर रहा है, कोस्ट की, जो हमको ईस्ट टू वेस्ट अरेंज करना है, ठीक है। क्रम से बात कर रहा है तो ईस्ट टू वेस्ट चलेंगे तो सबसे पहले आपको देखेंगे कोस्ट मैंने बताया था, तो स्लेव कोस्ट सबसे पहले पड़ता है, इसके बाद गोल्ड कोस्ट पड़ेगा, फिर आइवरी कोस्ट पड़ेगा और फिर लास्ट में ग्रीन कोस्ट पड़ेगा। यानी कि four two three one, four two three one किसमें किसमें, फोर फोर देखिए इसमें भी फोर हो गया, यानी कि बी और सी कट गया, सी कट गया, डी और ये मिल रहा तो फोर थ्री आ गया, तो फोर थ्री नहीं है तो फोर टू ए ऑप्शन आपका सही होगा। तो आठवें क्वेश्चन आपका ए सही हो गया, ठीक है। चलिए इसका मैप मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है। मैप देखिए, ये है अफ्रीका का मैप। अब इसमें हम देखते हैं इस कोस्ट की बात कर रहा है, तो पहला कोस्ट पड़ेगा आपका स्लेव कोस्ट यहाँ पे, फिर गोल्ड कोस्ट पड़ेगा, फिर आइवरी कोस्ट पड़ेगा और फिर लास्ट में ग्रीन कोस्ट पड़ेगा, राइट। ये क्रम से ये गल्फ ऑफ गिनिया के सारे कोल्ड कोस्ट पड़ रहे हैं, ठीक है। समझ में आ गया। तो आपको क्रम से यहाँ पे देख लेना है क्योंकि कोस्ट अक्सर क्वेश्चन यहाँ से पूछ लेता है। तो अफ्रीका का मैप जब मैंने आपको बताया तो आपको कोस्ट वगैरह तो इसमें दिखाया था, तो, तो वहाँ से देखते चलना है, क्रम से आप देख लेंगे, ठीक है, ओके। समझ में आ गया, ठीक है। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पे।
ठीक है, अब कंट्री देखते हैं। अच्छा ये देखते हैं रिजर्व्स कहाँ कहाँ, टाइगर रिजर्व क्वेश्चन आपका नौवां है। कंसिडर द फॉलोइंग क्वेश्चंस, ये इंडिया से क्वेश्चंस आ जाते हैं, यानी अब इंडिया वाले मैप में हम इंटर कर लिए हैं। तो पहला क्वेश्चन आपका consider the following tiger reserves, क्या करना है इसको नॉर्थ टू साउथ अरेंज करना है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। पहला है Melghat reserve tiger reserve, Mukundra hills tiger reserve, Pilibhit और वाल्मीकि। अब आपको इतना याद रखना, टाइगर रिजर्व का भी एक मैप में आपको मैं दिखाऊंगा अभी। अब आपको याद रखना है कि रिजर्व्स को नॉर्थ टू साउथ अरेंज करना है। ये आपका क्वेश्चन हो गया इंडिया के मैप से। तो सबसे पहले हम देखेंगे तो यूपी में पड़ेगा आपका पीलीभीत रिजर्व, पीलीभीत में स्टेट, यूपी के स्टेट के एक जिला है पीलीभीत, वहाँ पड़ेगा। वाल्मीकि पड़ जाएगा बिहार में, ठीक है, वाल्मीकि आपका बिहार में पड़ जाएगा। मुकुंदरा पड़ जाएगा राजस्थान में, ठीक है, और मेलघाट पड़ जाएगा मध्य, आ, महाराष्ट्र में, ठीक है, यहाँ पे आपका पड़ जाएगा। ओके, अब ये कह रहा क्रम से करने के लिए, तो क्रम से आप देखेंगे सबसे पहले पहले पड़ेगा, अगर हम ऊपर से चलेंगे तो सबसे पहले पड़ जाएगा आपका पीलीभीत, ठीक है, सबसे पहले आपका पीलीभीत पड़ेगा यूपी वाला। इसके बाद आपको पड़ जाएगा वाल्मीकि जो प-, आ, बिहार वाला है, ये पड़ जाएगा। फिर उसके बाद पड़ जाएगा आपका मुकुंदरा हिल्स राजस्थान में, और फिर चले जाएंगे मध्य प्रदेश में तो मेलघाट हिल्स। यानी क्रम से आपका होगा three four two one, three four two one हो गया आपका, मिल गया किसमें, ए वाले में मिल गया। तो आपका नाइन का आंसर हो गया ए, यानी थ्री फोर टू वन। अब इसका मैप आपको मैं दिखाता हूँ तो और क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा। देखिए ये इंडिया का मैप है, इंडिया के सारे टाइगर रिजर्व इस मैप में दिए गए हैं। इस वीडियो को थोड़ा सा देख के रोक करके देख लीजिएगा कौन कौन से टाइगर रिजर्व कहाँ कहाँ पे हैं, सबका नाम याद रख लीजिएगा, ठीक है। तब सबसे पहले हम देखते हैं जैसे राजाजी टा-, टाइगर रिजर्व है आपका उत्तराखंड में है, ठीक है। जिम कार्बेट भी उत्तराखंड में है, ये दोनों आपने देख लिया, राजा जी और जिम कार्बेट। हालांकि राजा जी दोनों बॉर्डर पड़ता है उत्तराखंड और यूपी के। जिम कार्बेट सबसे पुराना नेशनल पार्क है टाइगर रिजर्व का, ठीक है। पीलीभीत टाइगर रिजर्व आपने देख लिया, पीलीभीत और दुधवा दोनों टाइगर रिजर्व कहाँ पे हैं, यूपी में पड़ रहे हैं। बिहार में जो टाइगर रिजर्व है वो कहाँ क्या है, वाल्मीकि टाइगर रिजर्व है, ठीक है। ओके, समझ में आ गया। अब देखिए सबसे अधिक ज़्यादा टाइगर रिजर्व कहाँ पे है, एमपी में है। जैसे सतपुड़ा टाइगर रिजर्व हो गया, पंच टाइगर रिजर्व हो गया, कान्हा टाइगर रिजर्व हो गया, ठीक है, बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व हो गया, संजय गांधी टाइगर रिजर्व हो गया, पन्ना टाइगर रिजर्व हो गया। ये सारे टाइगर रिजर्व कहाँ पे हैं, मध्य प्रदेश में है, ठीक है। सरिस्का टाइगर रिजर्व जो है राजस्थान में, रणथंभौर राजस्थान में, और मुकुंदरा हिल्स ये भी दोनों के बॉर्डर पर पड़ा है, मुकुंदरा हिल्स राजस्थान और एमपी के बॉर्डर पर, ठीक है, समझ में आ गया। ओके, फिर मेलघाट, मेलघाट टाइगर रिजर्व आपको मेलघाट है, तबोगा है, अंधेरी और बोर, ठीक है, प्लस आपका एक होगा नावरगढ़, नावरगढ़ कह सकते हैं या नावगांव कह सकते हैं। तो यहाँ नवागांव, यहाँ पे जो टाइगर रिजर्व है ये सबके आप कहाँ हैं, मध्य, महाराष्ट्र के हैं, ठीक है। एक सह्याद्री भी आपका महाराष्ट्र में ही पड़ रहा है, ठीक है, समझ में आ गया। तो अब आपको क्रम से मैं दिखाऊं, पहला था आपका पीलीभीत, इसके बाद बिहार नॉर्थ टू साउथ चलेंगे तो पीलीभीत, बिहार, मुकुंदरा हिल्स और मेलघाट, ठीक है, ये चारों आपके क्रम से हो गए नॉर्थ टू साउथ में, ठीक है। आगे भी सभी म-, म-, देख लेते हैं, ठीक है। अचानक मार टाइगर रिजर्व है आपका छत्तीसगढ़ वाले एरिए में, ठीक है, अचानक मार हो गया छत्तीसगढ़ में हो गया, ठीक है। उसके बाद हम नीचे चले आएंगे तो इंद्रावती टाइगर रिजर्व है, कंवल टाइगर रिजर्व है, अम्बा, अम, अ, अमराबाद टाइगर रिजर्व, ये सब बहुत से टाइगर रिजर्व हैं। इसको हम लोग एक अलग वीडियो में बनाया जाएगा टाइगर रिजर्व्स, ओके, ठीक है। तो फिलहाल इस क्वेश्चन में आपने देख लिया नॉर्थ टू साउथ अरेंजमेंट सारे टाइगर रिजर्व का, ठीक है। आप टेंशन मत लीजिए, मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा टाइगर रिजर्व पे जितने इंडिया के सबको डिटेल में उस पर डिस्कस किया जाएगा, इन्वायरमेंट जब हम पढ़ेंगे तब, ओके, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, question number ten and last question of the series. Consider the following with the reference to the mountain passes of India. Very important question कि इंडिया के माउंटेन पास यानी दर्रों की बात कर रहा है, इंडिया के दर्रे की क्वेश्चन की बात कर रहा है, कौन कौन से दर्रा कहाँ पे इसका लोकेशन है याद रखना है। शिपकिला का लोकेशन कर रहा है कि उत्तराखंड में, ठीक है। जोजिला का कर रहा कश्मीर में, ठीक है। दिफू, दिफूला का करा अरुणाचल प्रदेश में। तो आपको मैच करना कौन से कौन से क्वेश्चंस किससे मैच कर रहे हैं ऑप्शन, ओके, ठीक है। तो पहला ऑप्शन दे रहा है आपका शिपकिला जो है उत्तराखंड में नहीं है, कहाँ पे है? हिमाचल प्रदेश में है, ठीक है, जो तिब्बत को कनेक्ट करता है इंडिया वाले भाग का, ठीक है। तो ये हो गया आपका हिमाचल प्रदेश, तो ये यानी पहला शिपकिला जो है गलत हो गया। जोजिला कश्मीर में है, ठीक है, ये भी सही है। दिफूला अरुणाचल प्रदेश में, ये भी सही है। तो यानी कि आपका टू एंड थ्री ऑप्शन सही हो गया, तो option B is correct answer here, ठीक है। शिपकिला जो आपका उत्तराखंड में नहीं, कहाँ पे है? हिमाचल प्रदेश में है, ठीक है, समझ में आ गया। इसका एक्सप्लेनेशन मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है। देखिए Shipki La is located through the Sutlej gorge के थ्रू ये जुड़ा हुआ है। It connects Himachal Pradesh with Tibet, Himachal Pradesh को तिब्बत से जोड़ देता है। It is India's third border post for the trade with China after Lipulekh and Nathula, यानी नाथुला दर्रा और लिपुलेख दर्रा के बाद तीसरे नंबर पे ये ट्रेड के लिए फेमस है इंडिया और चाइना के बीच में। कौन सा दर्रा? शिपकिला दर्रा, ओके। दिफू दर्रा यानी दिफू पास अरुणाचल प्रदेश में पड़ता है, Mandalay. Diphu pass is a Mountain pass around the area of disputed three point tri point border of India, China and Myanmar. यानी तीनों का जो बॉर्डर पड़ता है एरिया, वहाँ पे डिस्प्यूटेड बॉर्डर है, वहाँ पे ये पास पड़ता है। Diphu pass is also a strategic approach, very important. ये स्ट्रेटेजिक के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि भाई तीन कंट्री का चोक पॉइंट है तो वहाँ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है ये, राइट। ओके, अब हमने देखा था इंडिया चाइना के बीच में लाइन जो खींची गई थी, इसको बोला गया था मैकमोहन लाइन, तो ये मैकमोहन लाइन पे ही पड़ता है। कौन सा? दीफू दर्रा। तो ये आपका फैक्चुअल हो गया यहाँ से दीफू दर्रा के बारे में, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं जोजिला दर्रा, जो श्रीनगर और कारगिल लेह को जोड़ता है, ठीक है। It connect Srinagar with Kargil and Leh border road organisation, यानी कि B R O, border road organisation के इनिशिएटिव में भी आता है। Is responsible for the clearing and maintaining the road. B R O क्या है? एक ऑर्गेनाइजेशन है जो बॉर्डर पे रोड बनाने के इनिशिएटिव के लिए जाना जाता है, right. Specially during the winter, winter के समय में ये रोड बनाया जाता है इससे। तो जोजिला काफ़ी इंपॉर्टेंट हो गया ये भी। तो तीन आपने देख लिया। अच्छा, चलते हैं हम लगभग लगभग जो नॉर्थ यानी कि जो हिमालय के पासेज हैं उनको एक बार देख लेते हैं थोड़ा सा मैप में, ठीक है। तो हिमालय वाले एरिया के जो भी माउंट, माउंटेन पासेज हैं उनको हम लोग देख लेते हैं थोड़ा सा, नाम याद रखना आपको है, ठीक है। पहला आपका है पीर पंजाल, ठीक है, पीर पंजाल, जोजिला, पारपिक, ठीक है। इसके बाद अघील पास, खुंजराब पास, ठीक है, काराकोरम पास, खारदुंगला पास, बारालाचा पास, माना पास। ये देखिए कहाँ कहाँ कंट्री में किस किस स्टेट में है, आपको याद रखना है। अब देखेंगे अगर इधर लद्दाख वाले पोर्शन पे तो ये जो तीनों इधर हैं, देखिए जैसे ऊपर वाले देखेंगे तो जोजिला वोजिला सब आप कहाँ पढ़ रहे हैं, जोजिला वोजिला हो गया, काराकोरम, खारदुंग, सब कहाँ पढ़ रहे हैं, लद्दाख वाले पोर्शन पे पढ़ रहे हैं, ऊपर वाले पोर्शन पे। इधर हम जम्मू में चलेंगे तो जम्मू में आपका एक मिल जाएगा क्या, जोजिला जम्मू में मिल गया, ठीक है। ये पड़ गया आपका पीर पंजाल भी जम्मू में, और एक है बनिहाल आपका, ये भी जम्मू वाले एरिया में पड़ गया, राइट, क्लियर हो गया। हिमाचल प्रदेश में दो है आपका, बारालाचा है और एक आपका रोहतांग है। कौन कौन से? बारालाचा एंड रोहतांग हिमाचल प्रदेश में पड़ गया। एक आपका सिपकिला यहाँ पे हमने देखा, ये भी हो गया। तीन आपके हो गए यहाँ पे, क्लियर हो गया। यानी अभी आपने देखा कि चार तीन सात, सात जो हैं पूरे आपके पास लद्दाख वाले एरिया में पड़ गए हैं, तीन पास हो गए हैं आपके कहाँ पर, इधर का जम्मू कश्मीर वाले में। हिमाचल में दो पास हो गए, बारह तीन पास हो गए, बारालाचा, रोहतांग एंड सिपकिला। उत्तराखंड में भी दो पास होते हैं, मान माना पास है और लिपू लेख उत्तराखंड में दोनों के पास पड़ जा रहे हैं, ठीक है, समझ में आ गया। पासेज होते क्या है, ये माउंटेन के बीच में काट करके या बनाए जाते हैं, मैन मेड या नेचुरल पास होते हैं, इस पार से उस पार जाने के लिए, ठीक है। तो इसको हम पास कहते हैं, यानी दर्रा कहा जाता है। नेचुरल ऑलमोस्ट ये होते हैं।
ओके, आगे चलेंगे तो सिक्किम में दो पास मिलते हैं, एक है आपका नाथुला दर्रा और एक है जेबला दर्रा, जेलेपला दर्रा आपका, ये दोनों पास आपके सिक्किम एरिया में पड़ जाते हैं। आगे चलते हैं अरुणाचल प्रदेश में, तो अरुणाचल प्रदेश में आपका सेले सेला पास पड़ेगा, बोमडिला पास पड़ेगा, फिर कमजवांग पास पड़ेगा, दिफू पास पड़ेगा। ये आपके सारे पास कहाँ पे मिल गए हैं? अरुणाचल प्रदेश में। तो नॉर्थ इंडिया के ऊपरी हिमालय वाले जो पासेज हैं उनको आपने देख लिया इसमें। ओके, समझ में आ गया, ठीक है, ठीक है। तो आपके सारे पासेज हो गए। ओके, ठीक है, ओके। तो आज क्लास में इतना ही। अब तक के लिए जो भी चीज़ें हैं हमने उसको रिवाइज कर लिया पूरा पूरा। तो अब तक का ये लास्ट वीडियो रहा हमारा। तो thank you so much.